सो डिलिसियस सो यमी देखने में लग रहे हैं ना बहुत ही जादा टेस्टी उससे तो जादा खाने में बहुत जादा टेस्टी है यह वेच फ्राइड राइस बहुत ही आसानी से बनाए जाते हैं चलिए बनाते हैं एक खड़ाई में हम तेल गरम करने के लिए रख देंगे तब तक हम देख लेते हमें किन किन चीजों की जरूत है यह मेरे पास लेफ्टोवर राइस एक टमाटर एक बड़ा प्याज सिम्ला मिर्च हरी मिर्ची तोचाल लिफ्स करडी लिफ्स और मुफली के कुछ दाने हैं चलिए तेल गरम हो जाने के बाद मुफली के दाने इसमें निकाल लेते हैं और इसी तेल में हम बाकी की चीज़े मिला देंगे अब इसमें हमें थोड़ी सी राइ एट करनी है थोड़ा सा जीरा एट करेंगे और जो लिफ्स प्याजिस करेंगे उन्हें एट कर देना है अब बाकी की चीज़े मिला देंगे अब इसमें हम प्याज एट कर देंगे एक मिनिट तक प्याज अच्छे से भून लेंगे ज्यादा नहीं भूनेंगे ना तो इसका कलर चेंज होना चाहिए ना ही इसका जो क्रंची पन है वो कम होना चाहिए बस थोड़ी ही देर बुझना है इसके बाद बाकी की चीज़े इसमें एट कर देंगे जैसे की ग्रीन चीली जो की हमने दो ली थी केपसिकम और टमाटर ये तीनों को साथ में ही एट कर देंगे हमें इन सब्जियों को ज्यादा नहीं पकाना है बस थोड़ा ही पकाना है आप चाहें तो अपने पसंद की कोई भी सब्जी एट कर सकते हैं गाजर, मटर, बी, जो आपके पास हो जो आपको अच्छी लगती हो वो आप इसमें एट कर सकते हैं और यह बहुत ही हेल्दी बनती है इनी वेज़िटेफल्स के कारल अब इसमें थोड़ा सा नमक एट कर देना है और इसे मिला लेंगे थोड़ा सा मिला लेने के बाद आप इसमें बाकी की चीज़े मिला लेंगे यह मैंने एक बड़ा चम्मच टमेटो केचप ले लिया है उसे एड़ कर देंगे अब इसमें थोड़ा सा सोया सोस जाएगा इसे भी मिला लें अब इसमें थोड़ा सा सोया सोस एड़ करना है और थोड़ा सा विनेगर एड़ करें ज्यादा एड़ ना करें नहीं तो ज्यादा खट्टा हो जाएगा और थोड़ा रेड चिली पेस्ट एड़ कर दे कम ही एड़ करें क्योंकि हम इसमें ग्रीन चिली पहले ही डाल चुके हैं नहीं तो यह ज़्यादा ही तीखा हो जाएगा इसलिए कम डाले रेड चिली पेस्ट मेरे पास मेगी मसाला है अगर पावभाजी मसाला हो तो वो एड़ कर दे मैंने इसमें थोड़ा सा मेगी मसाला एड़ कर दिया है जिससे इसका टेस्ट और भी अच्छा हो जाएगा अब हमारे पास जो लेफ्ट ओवर बच्चे हुए राइस है वो इसमें डाल दे और इन राइस को बहुत अच्छे से मिला दे दो-तीन मिनिट तक इन्हें ऐसे ही धीरे-धीरे मिलाएं हमारे चावल कूटने नहीं चाहिए ऐसे धीरे-धीरे मिलाते रहें और दो मिनिट तक पका ले इने इनमें सॉस की कोटिंग अच्छे से हो जाए अस तभी तक मिलाना है ज्यादा नहीं पकाना है लीजे हमारे वेच फ्राइट राइस पिल्कुल तयार है इंडियन टच में आप भी खाईए सब को खिलाईए सब को पसंद आने वाली डिस बच्चे बड़ो सब को पसंद आए वेच फ्राइट राइस